ये राहां विच बंदयां दे मुहा बाले शेर बगे लेना हूंदे ताक कुड़ियां भी जा सक देज सी बाबे नानिक वांग उदासियां हुधे ताक कुड़ियां भी जा सकने सी गौतम वद वांग नरवान दी प्राप्ति लई ता उन्ना सत्ता रिशियां वेच कोई रिशिका भी जरूर खुंदी शामल जे राहां वेच बंदियां दे मुहां वाले शेर वगे लेना हुंदे अब थोड़ी थोड़ी समझ आती है लेकिन बोलने सकती हूं तो हिंदी में बोलूंगी हिंदी भी मेरी इतनी अच्छी नहीं है बीच में अंग्रेजी के शब भी आ जाएंगे पर आप शायद समझ जाएंगे और नहीं समझेंगे तो बार में पूछ क्वेस्टनाइशन सेशन में भी उसको हम देख लेंगे मतलब आप उसको उठा सकते हैं शुरू हम इससे करते हैं कि आज हम ऐसे मोके पर इकटे हुएं जहां पंजाब तो दिली में आ चुका है वो किसानों का जो अंदल है वो दिली के इर्दगिर्द है यहां से बहुत जादा दूर भी नहीं है और इसलिए पंजाब के साथ जो जुडाव है वो शैद मेरा हमेशा था लेकिन अब तो कुछ जादा ही हो गया क्योंकि जंडा जो उठाया हुआ है पंजाब के किसानों ने वो हमको एक तरह से एक आशा देती है कि मतलब हम अत्याचार को नहीं सहेंगे और आगे चल करके हम इसका विरोज भी करेंगे यह यह मैसेज हमको किसानों की स्ट्रगल से मिल गई है जिसमें बड़े-बड़े भाग में आप लोग जानते हैं बड़ा एक तपका जो है वो औरतों का है जो आए वे हैं यह आपर तो मतलब सोशल मीडिया वगरह में आप आपने देखा होगा कि जो तस्वीरें हम आगे बढ़ा रहे हैं उस कोई मर्द नहीं है तो एक तरह से इंडिया को हमारे देश को तो पता ही लग गया है लेकिन अंतर राश्ट्री स्थार पर भी लोगों को पता लग जा है कि औरतें किस तरह से भाग ले रही हैं अपने हकों के लिए और तो यह एक तरह से पित्रिश पित्रिशत्ता तूटन की बात और बदलने की बात तो जरूर हमारे सामने आही है हालां कि आप देख सकते हैं कि जो सत्ताधारी हैं हमारा कानून अधिकारी भी है वो भी तरह से कभी-कभी पीछे हड़ जाते हैं और आपको मालूम होगा कि एक कॉंट्रिफरसी छुड गई थी जब चीफ चस्टि कानून अधिकारी जाते हैं हैं और यह जो संघर्ष का स्थल है यह संघर्ष का मैदान है उसमें मर्द ही करें तो ठीक है तो एक तो वह आई थी और कुछ दिनों के बाद तो एक और एक और कॉंट्रिफरसील मामला चड़िया था जिसमें बातों बातों में जो लॉयर्स के साथ जो बात होती है जब केस आता है उसमें यह बात आ गई थी कि वह जो बलत कारी है उसको पुझा गया था कि बया तुम जिस लड़की से का बलत क्यार किया था उससे शादी करोग तो इससे भी बहुत जबरदस्त एक एक कॉंट्रिफरसी चड़ गए थी मैं इसलिए उठा रही हूं क्योंकि जो संस्था हमारे हां चल रहा है वो इतना मजबूत और कायम है और सो पित्रसत्ता का जो धांचा है वो पीडियों से चला रहा है बहुत पुराने समय से चल रह अधार और हमारे देश में उसका धांचा भी है कितना कॉंप्रिकेटर है बहुत जादा जटिल है तो यह वह सिर्फ जेंडर पर अधारित नहीं है सिर्फ मर्द और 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 उंच्नीच की बात नहीं है वो क्लास से भी जुड़ा हुआ है और वो जाती से भी जुड़ा हुआ है तो बहुत बहुत जटिल स्ट्रक्चर है जो धांचा है हमारे देश में और इसलिए उसको पूरी तरह से उखाड करके फेकना भी कितना मुश्किल हो जाता है आप देखेंगे जिस बात को मैं आपनों के सामने रखूंगी उसमें आपको दिखेगा कि क्यों मुझे लगता है कि भाई जब तक भारी तरह से संगर्शन चले इसके मिरत ये धांचा गिरने निवाला उजड़ उखडने निवाला और इसलिए देमोक्राटिक जितने भी लोग हैं वो सब बिल करके इस धांचे को ढगा लगा करके इसको खतम करने की जबात है वो करने की बहुत जरूरत होगी तो अब हम चलते हैं थोड़ा सा मैं एक तरह से अध्यापक मतलब टीचर रही हूँ तो किसी भी चीज को समझने के लिए उसका सही समझ और विशलेशन करने की जरूरत है तो इसलिए शुरू हम इससे करते हैं कि बहुत पित्रसता है क्या और इसको आसानीसे हम कैसे देख समझे इसको इसका सामना कैसे करें एक तो यह बात है कि यह यह जो कुछ लोग मर्द तो शोशन करते हैं पनी भी अपने औरतों की जाए बेटियां हो जाए मारथं हो जाए बीवियां हो जाए जो भी हो कई बार ऐसे लगता है कि भाया वो मर्द जो है न वो खास मर्द एक तरह से क्या कहते हैं वो उसका दिमाग सही नहीं है वो वो सोशन करता है वो अकेला एक है तो उसको हम अंगेला कर देते हैं कि ये चीज जो है वो एक ये कुछ खास लोग हैं जो बुरे काम कर रहे हैं कि क्लास को हम धांचा कहेंगे। धांचा कि ये ये मेरा मालिक जो है। वह सिर्फ का काम करता है। हम समझते हैं कि मालिकों की जो कर्टूते हैं वो क्लास के साथ जुड़ी हुए हैं, क्लास ओप्रेशन के साथ जुड़ी हुई हैं और हम समझ जाते हैं, इसी तरह से जाती में जब कोई ऊच्छे जाती के लोग, डॉमिनेंट कास्ट के लोग जो जो मजदूरों के अपर खास करके जालित मजदूरों के अपर अपना सोशन करते हैं, तो उनको वो खास वो एक मालिक ऐसा नहीं है, हम समझते हैं कि यह था धांचा है और वो धांचा उसमें structure में कुछ लोड़ों के हाथ में साधन और कुछ लोगों के हाथ में दिया गया है कि तुम आपको मानिता है, आपको रिस्पेक्ट मिलेगा, आपको भारीं। ऊंचा समझ हो जाया जाएगा और अब जिन्डर का मामला आता है जब ऑडत इसता है, उसको बहाद एती है, धाम्त प्रति के लिड़े, चेयदूर के अगेशचे साथ है। वह एक और इसलिए उस धांचे को समझने की हमारी जरूरत है हम धांचे जब तत नहीं समझेंगे तो हम इस तरह से उसको उड़ा देंगे उस बात को उड़ा देंगे और जो लोग एक नया समाझ चाहते हैं और एक साम्यवादी समाझ चाहते हैं उनके लिए तो बहुत जरू तो पित्र सत्था इंस्टिटूशनलाइज्ट मेल डॉमिनस है। तो परिवार में जो हक जो है या जो पावर है वो इन दोनों के उपर हवी होता है और इसलिए देखेंगे कि मतलब मारना पीटना जो है वो उसके उसके इसलिए निकलता है क्योंकि वो वो पावर उनको समाज में उन्हों दे गई है और पीडियों से दी गई है वो धांचा कई क्या कहते हैं सेंचुरी से चलता हुआ रहा है तो इसलिए हमें पहले यह समझें कि यह एक अकेला बंदा नहीं है और इसको हम इतनी आसानी से उड़ा नहीं सकते हैं हमको यह धांचा को समझने की जरूरत है जिसमें बनाए उसमें भी है हालाँ कि हमारे पस और जो धर्मादिकारी है वो भी उसको कायम रखते हैं तो सारे संटानी करते हैं इन सारे सारे institutions में पित्रसत्ता कायम है और मजबूती से बैठी हुई है यह हम समझते हैं कि कितनी मजबूती से बैठी हुए क्योंकि हम इतने सालों के बाद भी struggle करते करते इस पर थोड़ी सी क्या कहते है धक्का इसमें थोड़ा सा लगा है लेकिन यह उखड़ा नहीं है यह पूरी तरह से कायम है अभी और इसलिए इसको हम जितनी चल्दी अच्छी तरह से समझे वो सही रहेगा तो जैसे ही वर्ग संस्था है और जैसे जाती संस्था है इसी तरह से पित्रसत्ता भी संस्था है it is institution है institutionalized dominance है और यह कई तरह किसे इसको कायम किया जाता है इसमें ideology का बड़ा जबरदस रोल है क्योंकि ideology उसको जो oppression है जो social है उसके उपर एक तरह सा परदा डाल लोता है क्योंकि लगता ऐसा है दिखता नहीं हमको पूरी तरह से कि यह पूरी तरह से oppression है या इसमें coercion है इसमें force use किया जाता है और आप देखेंगे कि कई बारी हम देखेंगे क कि अधरिकाइट जाता है कि मेरे पिता जी मेरे बाई मेरे मामा चाचा बहुत प्यार करते है मुझसे लेकिन जब वह खुले दिमाग से हक मांगती है या कहती है कि मैं ऐसा करूंगी तब डंडा निकलगे आ जाता है और डंडा को इसमाल भी होता है आगे चल करके हम उसको तो हमको वो जो coercion है यह force पूरी तरह से दिखता नहीं है लेकिन कोई संस्था जो अनिकुल संस्था है जो असाम्य है वो force की बिना नहीं चल सकता जैसे class में भी force है कास्ट में तो ही है और gender में भी है पित्रसत्ता में भी है और जितने ही चल्द ही हम उसको मान ले मैं समझती हूँ अच्छा रहेगा क्योंकि नहीं तो हम क्या कहते हैं खिसकने की कोशिश करते हैं कि यह structure यह है यह structure नहीं है इसमें कुछ लोग जैसे है वो ठीक नहीं है उनको हम गिन्चुम करके निकाल देंगे तो अपने आप में संस्था ठीक हो जाएगा लेकिन बात नहीं है यह बड़ी जटिल संस्था है और जमके बनी हुई है हमारे देश में इसका एक बहुत जबरदस्त और रूप है और वो यह है कि देखिया हर समाज में जाती पित्रसत्त का रिष्टा क्लास के साथ है प्रॉपर्टी सिस्टम के साथ है मतलब ellon broke down साधनों का एक पीड़ी से दूसरे पीड़ी में जाना उसके साथ रिष्टा है वह आप देख सकते हैं कि मतलब जो, जिस तरकिव की शादियां होती है जिस में ऑड़तों को परदा के अंदर रख कि जरूरत है, उसका आधा वजय यह है कि उनके उपर हम कंट्रोल कैसे करेंगे, कैसे उनको दबा करके रखेंगे, क्योंकि हमको जरूरत है, मर्दों को जरूरत है कि उनके property system जब private property आती है और जब वो पास होती है, एक generation से दूसरे generation को, एक पीडी से दूसरे पीडी को, उसक मेरा ही होना चाहिए, नहीं तो उसके पास नहीं जाना चाहिए, तो जिस तरह की, क्या कहते हैं, जिस तरह के पाबंदिया लगाए जाती है मौरतों पर, यह इस विचार से निकल के आती है कि कहीं हम को structure को कायम रखने के लिए, class को भी कायम रखने के लिए, और property को सलामत रखने के लिए, हमें ये कानूनों का और ये परक्रियाओं का, मतलब ये परंपराओं की जरूरत है, ये worldwide है, सारे दुनिया में है ये, पर हमारे देश में एक और मसला है, और वो है कि, यहां जाती भी जुड़ा हुआ है, पित्रसत्ता के साथ, इसको हम अगर समझा सकें और ये जटिल मामला है, पर ये जरूरी है हमको समझने के लिए, क्योंकि यहां, जाती और पित्रसत्ता पूरी तरह से एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई है, उनका जो साथगाठ है, वो जबरदस साथगाठ है, और उसको उखाडने के लिए, हमें पूरा हमारा जो म मुझी नुरूर॥ है, और उससे पहले हम यह समझे कि यह क्या है यह क्यों-क्यों है, जाती यह है, आप लोगो už सब पालू है, जाती तो जनम से ही उसका रूप तै होता है, कुमित पावडे ने कहा है एक बहुत अच्छी-उनहों ने कह थैं कि यह आती जाती है जो जनम से आइडिंटिटी है जाती की वो निर्भर है पूरी तरह से और neighboringyang सबस्क्राइब करें क्योंकि हमारे यहां बिराद्धरी में ही शादी होगी आप जानते हैं मprowadि जाती के अनधर ही होगी और उनी कौमों के साथ होगी जिसमें हमने उनको मानेता दे रखिए कि इसके साथ आपका शादी करना वह वाजब है जब हम लेक्चर को खतम करेंगे तब हम कोशिश करेंगे उस मुद्दे में वापस आने के लिए पर अभी के लिए हम ये बताने की कोशिश करें कि जो जाती हैं तो जो अगली पीड़ी में ब्रहामन नहीं माना जाएगा अगर उसकी शादी में और उनके बच्चों पर ये मसला आ जाए कि ये बच्चे पैदा हुए हैं किसी नाजाइश संबंद के बाद, नाजाइश देखेंगे कि कितने cases हैं हमारे देश में, जहां जाती कहां से पास होता है, बाप से जाता है या औरत से जाता है, चाहे वह हम रेजर्वेशन को क्लेम करने के लिए करते हैं, चाहे किसी और वजय से, पट शादी मतलब caste identity जो है, वो कैसे आगे बढ़ता है, वो accepted चुनेवे तरकीब से जो कायम चले हुए आ रहे हैं, जो पित्र सतक सत पूरी सत जुड़ी हुई है, उसके साथ वो मिलकर क्या आती है, तो यहां हम सिरफ class को नहीं reproduce करते हैं, class को तो reproduce करते हैं, और property को reproduce करते हैं, शादी के तहत, पर जाती को भी reproduce करते हैं, शादी के तहत, और कि इतना elaborate हमको हमारे देश में यह कानू, मतलब क्या कहते हैं, do's and don'ts हैं कि क्या तुम कर सकते हो, क्या नहीं कर सकते हो, आप मनू पर जाएंगे, तो पूरी तरह से बताता है कि कौन सी जातियों में क्या कर सकते हैं, क्या नहीं कर सकते हैं, और उसे पूरा एक धांचा बना कि जाती से नहीं होते हैं, कि जाती से नहीं होते हैं, जिसे वह वर्ण संक्र कहते हैं, वह वर्ण संक्र की वज़े से सारा धांचा नहीं हिले, इसलिए वह एक अलग जाती बन जाती है, और फिर इस तरह से प्रोलिफरेट हुए, जातियां बढ़ती गई, बढ़ती गई, तो चार वर्ण से यह पतनी कितने साले, चार हाजार यह जतने जातियां बन गई हैं, तो यह elaborate धांचा जो है, यह पित्र सत्ता के साथ पूरी तरह से जुड़ा हुआ है, तो मैं यह जारी हूँ आप से, कि जब हम पित्र सत्ता को समझने की कोशिश करें, तो इसमें हम क्लास भी देखें, और इसमें हम कास्ट तो जरूरी देखें, क्योंकि अगर हम नहीं देखेंगे, तो हम यह भी नहीं देखेंगे, कि किस तरह से आगे चल करके हम, इसको जब उ कि रिष्टियों के बारे में नहीं कि किसने बैठा कौन पानी के साथ किसने हुका पिया किसी के साथ किसने पानी पिया किसी के साथ यह जाती में आता है लेकिन रोटी बेटी का संभंध रोटी बेटी डिफाइन करता है कि कौन सी चीज वाजब है और कौन सी चीज नहीं है और वो जाती के साथ जुड़ा हुआ है और वो पित्र सक्ता के साथ पूरी तरह से जुड़ा हुआ है तो हमारे देश में एक तरह से औरतें ना चाहते हुए भी ना समझ होते हुए बहुत कम ऐसे हैं लोग जो इस धांचे को समझते हैं और उसको पूरी तरह से उखाडने की कोशिश कर सकते हैं क्योंकि वह चलता है उनके दिमाग में तो यह बात है कि वह हमने नोकरी करना शुरू कर दिया हम साइकल चला रहे हैं अजय कर रहे हैं वह उससे पित्र सत्ता खतम हो गया पित्र सत्ता इतनी आसानी से खतम नहीं होता है चाहिए वह ऐसे धाराओं को लेकर कि जो हमको आम दिखते हैं और क्योंकि खास करके उसका रिष्टा जाती के साथ है तो हम उसको जब तक नहीं समझेंगे तो मैं समझती हूँ कि पित्र सत्ता को के साथ जो सामना हमको करना है हमारे साइड में और यह सिरफ इंडिया में नहीं है पाक्सान में भी है बंगला देश शाओ एशिया का यह पूर्चान की एक देश करता है ऑज समय प्रणा की सामना है अब दीक शाओ नहीं तक बाप परिवार ही करवाता है और यह में मं दैक यह विड़ार के और तो यह तो मसला निकल के आता है तो मर्द के उपर भी किस तरह से अत्याचार होते हैं तो यह देखने की जरूरत है अच्छा अब इस structure को हम देखें कि हहां सिर्फ्तरसत्ता नहीं है पर यहां इसका नाम मैंने मैंने ही तरह से बनाया था ब्रहह्मनवादी Canrebbe Cal прирates and Jahrinci Pillar अपिषे में अगली पीडी में अगली पीडी में कायम रखता है और हमारे देश में आप यह भी दानते होंगे कि जो साधनों का रिष्टा है वो class हम उसको मानते हैं कि साधन जिनके हात में है वो उसको हम क्लास समझ जाते हैं, लेकिन वो साधनों का रिष्टा बंद जाना, जो बाहर अलग देशों में हो सकता है कि थोड़ा खुला हो, वो यहां इसलिए बंद जाता है, क्योंकि यहां जातियों का रिष्टा वर्ग के साथ भी है, और कुछ जातियां ऐसे हैं, जिनके हाथ में मना ऑपली है, मतलब एकादत, जिसे कहता है, ओची जाते हो के हाथ में जमीन है और जो जातियां है, उनके खाते में क्या आता है, उनके खाते में सिर्फ लेबर आता है, मतलब आप श्रम करेंगे, तो साधनों का और श्रम का जो विभाजन है, वो नां क्लास में तो उनको तो अगली पीडी, अगली पीडी, अगली पीडी और अगली पीडी बंद जाता है, कि वह आगे भी वही structure रहता है, वह तूटता नहीं है, और वह सकता है कि new social relations निकल के आए, 19-20-20 वी शताबदी वगर में, पर आज भी आप देखेंगे कि वह बिभाजन, साधनों का और मज जूरी का, वह विभाजन हमको दिखता है, वह जाती के साथ जुड़ाएगा है, और उसमें और उसमें और भाग लेती हैं उसको आगे बढ़ाने में, उनको शाहिए वह चाहें और ना चाहें, वह कहते हैं, मैं कहूंगी कि पित्रसता ये सिरफ नहीं है, कि मैं हम औरतों को अपने मर्दों से स्वाधीन कर दें, उनको मुक्त कर दें, वह जरूरी है, उसके साथ साथ हमको ये भी जरूरत है कि हमारे देश में पित्रसता का जो जटिलता है, वह वहां पर भी जुड़ जाता है, क्योंकि वह जाती को भी अगली पीडी में उभारता है, और उसको काय कायम रखता है, तो हमारे देश में as a consequence हमारे दो बड़ा complex division है, एक नहीं कि उचा और नीचा, उसमें सबसे उचा, उससे नीचा, उससे नीचा, उससे नीचा, मतलब कितने पीडी आ जाएंगे, और एक के नीचे एक, एक के उपर एक, वह structure है, वह कायम रहता है क्योंकि शा अप्चर को, Ambedkar ने नाम दिया था, graded inequality, आप लोग समझ जाएं कि graded को कैसे करेंगे, मतलब जिस तरह से एक के उचार नीचा करके, जो elaboration होती है, graded inequality बोलते थे, बोला उन्होंने, और वह बिलकुल सही बोला, क्योंकि, सब किसी के उपर है, और सब किसी के नीचे है, और कास्ट में आजाता है, तो हमारे देश में, ब्रह्मनवादी प्रित्रसत्ता, या कास्ट-based patriarchy, जिसे हम का हैं, वो भी काइम हो जाता है, तो फिर पंजाब में कम हैं, पर बाकी बहुत, इलाकों में, औरतें बाहर ही नी जाती हैं, वो खेत में आकर काम नी करेंगी, वो घर में काम करेंगी, अंदर बाहर का division होता है, विभाजन होता है, तो जातियों के साथ, हर एक जाती के साथ, उसको क्या कहते हैं, एक तरह की culture जुड़ा हुआ है, या tradition जुड़ी हुए है, आप लोग ये भी जानते हैं कि कुछ जातियों में, कुछ जातियों में, एक औरत वि पारा शादी नहीं हो सकता था, वो dominant, bulk of सारे देश में तो ये pattern चलता था, पर जो land based communities हैं, उसमें आप देखेंगे कि, वो, तो इसलिए आपने इतिहास में भी पढ़ा होगा, कि विद्वा को दुबारा शादी करने की अनुमुति नहीं थी, और विद्वा की ओपर पाबं पर बीच के जो कास हैं और जो जिनको नीचा जाती बोलते हैं उनके जो कस्टम्स हैं वो बिलकुल अलग होते थे और उसमें आप देखेंगे कि उससरे की पाबंदिया नहीं थी या कम थी ऐसा नहीं था कि उसमें भी बड़ा स्वतंत्रता थी तो आप लोग सब एक चदर मेली सी जानते हैं या आप बढ़ा होगा वहां पर वो जो और विद्वा हो जाती है उसको बठा दिया जाता है अपने छोटे अपने देवर के साथ पढ़ा है क्योंकि वो स्ट्रक्चर था उस धांचे में यह सिस्टम था कि आप जो लड़की शादी होकर के आई आपके पास वहीं रहेगी और उसकी दूसरी शादी करेंगे तो उसी परिवार के अंदर किसी से होगी तो अगर कोई और नहीं मिलेगा आपको तो पिर उससे चोटा भी हो और उसमें आप देखेंगे कि प्रेम चौदरी जो हर्याना में काम करती है उन्होंने बहुत ज़ादा इस विशे पर काफी लिखा हुआ है तो आप उस स्ट्रक्चर को पूरी तरह से देख लेंगे मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहे हूं कि जो पित्र सत् हैं वो सिर्फ यह नहीं कि male dominance and women's subordination यहां वो धाचा बहुत ही ज़ादा complex है बहुत ज़ादा जटिल है और यह अगर हम थोड़ा बहुत समझ जाएं तो मुझे लगता है कि हम इस विशे को समझ जाएं कि अगर हम पित्र सत्ता को सचमुझ खतम करना जाहेंगे तो हमें क्या क्या करने की ज़रूरत है किस कौन से कौन से इलाकों में कौन से डायरों में हमको उसमें बदलाव लाने की ज़रूरत होगी यह हम अगर हम थोड़ा बहुत देख लें और तो हमाने थोड़ा सा आसान हो जाएगा आप लोग शायद कहें कि भया ये एक उमा चक्रवरती ने क्या कर दिया मतलब पित्र सत्ता को इतना जोड़ दिया अलग चीजों के साथ लेकिन ये जरूरी है समझने की जरूरत है तो ये इसको अगर हम थोड़ा कंफरंट करें तो हम देख सकते हैं कि इसको इसलिए मैं कहूंगी कि शादी एक central motive है हमारे पित्र सत्ता के साथ एक तो compulsory शादी सबकी शादी होनी ही होनी है कोई लड़का कह भी नहीं सकता बहुत जादा कि छोड़ दो मुझे मेरा मन नहीं है या कुछ लोगों के लिए थोड़ा आजादी था वो मतलग कम उबर में बिना पूछे उनकी शादी की जाती है और जाती थी तो compulsory marriage एक system था और वो शादी के वो marriage जो है वो अपने जाती के अंदर ही होना है ये भी तैथ था तो इसलिए जो संस्ता हमाने हमने बनाई थी task-based patria की जो हमारे देश में है वो चलती-चली आ रह है और उसके अपर कोई खास उस पर बदलाव नहीं आया है अब हम इसको अगर देखें आज के तहट आप लोग को दिखेगा कि कहां से चुनोती आ रही है चुनोती और तो से आ रही है जरूर क्योंकि वो claim कर रही है कि हम अपनी स्वाधीनता को हम कमिट करेंगे और जैसा समाज बढ़ रहा है अचा आप औरत किसी को भी आप subordinate करेंगे उनको अपने नीचे रखने की कोश्य करेंगे तो सबसे पहले आपको यह करना पड़ेगा कि उनको अपने साधनों से वंचित करना पड़ेगा उनके पास अ कि लड़की को तो दियाने जाता था उनका हिस्सा नहीं दिया जाता था वह स्ट्रक्टर ही है वह बहुत खर में वह स्ट्रक्टर हमारे हां चलता रहा रहा है और वह इतना मजबूथ है कि उसके उसको एक तो समझें उसको और फिर उसके उपर उसको का सामना करें और फिर सोचें साथ इसका विश्थ्टा किस चीज के साथ है जैसे मैं repeatedly कह रही हूं इसका रिष्टा जाती के साथ इतना जटिल उसका रिष्टा है कि दोनों चीजों को समझने की जरूरत है तो अब आपने कभी सोचा होगा कि हमारे देश में conventional जो शादियां थी जो पुराने हमारे किसे हैं खास करके romance के वो सब इतने tragedy क्यों थे चाहे वो लैला मजनू हो चाहे सोनी महिवाल हो चाहे और कौन है हीर रांजा हो मतला किसी का अंजाम खुश नहीं होता था क्योंकि मुपत इतसेल्फ एक चनौती है इस पूरे धांचे को आप और खास करके अगर वो तो अगर आपके माबाप ने आप मारा मन लग गया कहीं तो वो सारे structure को एक तरह से चनौती देती है और दिया है उसमें तो इसलिए उसका अंजाम कैसे होगा तो चाहे वो लैला मजनू हो चाहे सोनी महिवाल हो और चाहे वो जूली जैसे फिल्म बनी थी कई साल पहले और या कयामत से कयामत तक मतलब शादी अगर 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 उन्होंने शादी उन्टी धारा में कर ली जहां लड़की उची जातकी है और लड़का कोट-उनकोट उससे नीची जाती का है तो वहां तो हिंसा पूरीते से उबर आता है और उसमें सब शामिल हो जाते हैं मतलब फिर मर्द और उड़त सब उसको कायम रखते हैं और तो अरेंज्ड मैरेज्ड जो नॉम है हमारे देश में वह अरेंज्ड मैरेज्ड का नॉम पूरी तरह से मजबूती के साथ भी चल रहा है और आप देखेंगे कि हम मैं समझती पूरी तरह से अज़स्में उसके साथ हो गया है अगर आप अड़रिशमेंस को देखेंगे तो आप अड़रिशमेंस को देखेंगे की उसी बात को कायम मतलता है multinational companies भी अपनी चीज़ को बेचने के लिए चाहे वो Asian paint हो चाहे कुछ भी हो वो उनको कही न कहीं बठा उसको fit कर लते हैं और market को कोई problem नहीं है arrange marriage के साथ because arrange marriage ही जो खरीदने वाले हैं वो उस ideology के साथ इतनी मजबूती के साथ चलते हैं तो उनके लिए वो बिलकुल सही होता है वो चला लेते हैं तो आप बहुत सारे अभी पूरी तरह से चल रहा है उसमें कोई धावा modernization या liberalization से नहीं हुआ है क्योंकि ओरत की का वंश में आना और उसका वंश को बढ़ाना वो उसी जगे पे बैठा हुआ है जैसे पहले था और इसलिए जाएज प्रजनन करना जाएज reproduction करना वो उनके उसको पूरी तरह से सीमित रखा गया है और वो चुनाती इसलिए हम देखते हैं तो इसमें वाइलन्स बहुत जादा दिखता है अब हर्यान अगें मैं प्रेम चोधरी का नाम आपके सामने लूंगी और उन्होंने बहुत जबरदस्त लिखा है इस मसले पर भी जहां लड़कियां शुरू हो सकता है कि वो उनका रिष्टा हो जाता है और वो भाग करके शादी करने क कोशिश करते हैं और यह सिरफ नॉर्ट इंडिया में नहीं है वो दक्षिन भारत में भी है सब नहीं है क्योंकि सारे साथ इस्या में शादियां पैरंट्स ही तै करेंगी और वो ही उसको संभालेंगी तो जो स्ट्रुक्चर है वो पूरी तरह से आगे बढ़ता ही चला जा हमारे देश में बेटियों को मारना क्या कहते है बच्पन से पैदा होने से पहले ही उसको मार देते हैं अगर लगे कि भया हमारे कंट्रोल से लड़की निकल गई और इज़त को उसके साथ जोड़ करके वो धांचा को कायम रखने की पूरी प्रक्रिया रहती है यह जो धांचा है इसलिए वो चलता चला जाता है तो और उसमें कोई जादा धावा किसी बहुत जादा नहीं हुआ है और इसको हम देख सकते हैं कि आज भी कितनी मुश्किल से शादियों को जहां लड़की और मैं आपको एक एक कि मिनक्षिपुर्म में जहां जवर्दस कन्वर्जिन हुआ था दलितों ने सारे 300 दलित परिवार्थों ने से कन्वर्ट कर लिया था मुसल्मान बना लिया था इन 1992 ने उसे पहले भी 1982 या 72 में ही हो गया था वहां उची दाती की लड़की ने एक दलित लड़के से शादी करके वह बजारे गाव छोड़कर भाग गय थे पर इतना तंग किया उन्होंने दलितों को बाकी जो लड़क उतना दबाव डाला कि ultimately 300 दलितों ने जाकर कि कहा कि हम मुसल्मान बन रहे हैं और तब वह मसला खतम हुआ तो मैं कहने की कोशिश करती हूँ और अगर आप इस पॉइंट को समझें, लोग कहते हैं कि यह जो शादी है ना यह प्राइवेट स्वेर में है और प्राइवेट स्वेर का डिविजिन कर रखाए विभाजन कर रखाए यह चीजें पॉब्लिक स्वेर में हैं वोटिंग, इलेक्शन यह सब पॉब्लिक स्वेर में हैं कानून वगारा पॉब्लिक स्वेर में हैं और प्राइवेट स्वेर में फामिली और उसके रिच्ते हैं पर शादी जो जबरदस्त पुलिटिकल मसले हैं हमारे लिए क्यूंकि आपको तयार रहना पड़ता है कि आपके उपर आप देख सकते हैं कि अगर पूरा एक तपका जाकर की की कनवर्ट करता है तो इसके बाद विएच पी विश्व हिंदु परिषद का उभार तेजी से बढ़ा और यह दक्षिन में मामला हुआ तो आप कहीं पर भी चल जाए भारत में यह यूनाइटिंग फैक्टर हैं चाहे हम कितने भी डिवेड़ हो इस मामले में हम पूरी तरह से एक जुठ हैं कि भया शादिया हमारी वैसे ही ही जिसमें जो बाप बोलेगा या माबाप बोलेंगे वहीं होगा और उसी कौम के साथ होगा उसी जाती के अंदर होगा तो यह structure कायम रहता है तो हमारे यह कास वेस पेट्रिया की पूरी तरह से अभी कायम है और चाहे कितन अभी उसमें धील आने की कोशिश करें मैं समझती हूँ धांचा वही है वो पूरी तरह से उसके उपर structure के उपर कोई बदलाव नहीं आया है तो मैं चूंकि मैंने बहुत complex चीजों को मिला करके आपसे बोलने की कोशिश की है तो मुझे लगता है कि मुझे actually मुझे आप पो time देना चाहिए कि थोड़ा सा आप उसको internalize करके और प्रशन पूछने की कोशिश करें उसमें कुछ बातें ज्यादा explain करने की मुझे मौका मिल जाएगी तो मैं कहूंगी कि पित्र सत्ता को हम कैसे खतम करें पर साथ साथ हम जाती को भी कैसे खतम करें यह हमारे सामने अगर आप democratic हम पूरी तरह से constitutional democratic बनना चाहते हैं तो इनको खतम करने की कैसे जरूरत है यह जरूरी है मैं आपको एक लास्ट एक्जाम्पल देखर के खतम करते हूं दिल्ली में मीडिया के कोई department में मीडिया की course में एक ब्रह्मन लड़की ने करिष्टा एक काइस लड़के के साथ हो गया अब यह दोनों उची जाते हैं यह भी नहीं कि बहुत ज़्यादा वो मर गई उसके बाप के पास एक चिठी मिली जिसमें लड़की ने उससे पहले पत्र में लिखा था कि उसने constitution की बात की होगी कि समविधान है हमारे यह और समविधान के तह तो यह सब कायम है तो उसके बाप ने उसको जवाब दिया कि तुम किस समविधान की बात कर रहे हो जो अभी साथ साल पुराना है मैं उस समविधान की बात करता हूँ जो दो हजार साल पुराना है तो वो मनु की तरफ इशारा कर रहा था So actually सम्विधान भी तोड़नी सकाया इस धांचे को तोड़नी सकाया और इसके ओपर जो धावा इस पर आना चाहिए और हमने एक बारी fact finding में हम गये थे बजूर्ग में हमें मिले थे जो सताधारी बजूर्ग थे वो बहुत परेशान थे कि लड़कियां स्कूल जाती हैं पढ़ने जाती हैं और फिर इश्क करती हैं और इश्क करती हैं तो फिर सारा धांचा डलने लगता है तो उन्होंने हमसे कहा कि ना तो यह सम्विधान आता और ना हमारी लड़कियां स्कूल में पढ़ने जाती, तो उनको पुरी तरब से मालम था, ये लठेतों को पूरी तरब से मालम था कि इस की चुनाथी कहां से आ रही है, इस धांची फॉत की क्वे तो यह गर अगर抑ने जाएं ब्दोढ़ हमें दिख जाएगा कि कितना जटिल यद धाचा है और वहां मजबूती से बैठा हुआ है और उसको अगर हमने उखाड़ना है तो हमें किस तरह की कि अबिटकर नहीं मानेंगे और खून और रिष्टा और यह सब उठा के फेंकेगे और तब फिर जाकर कि शयद हो सकता है कि हमारा समाज कुछ सालों के बाद अबिटकर ने भी कहा कि एक लंबा स्ट्रगल चाहिए हमें जिसके तहत हम यह धांचे को चनौती दे सकते हैं और पेट्रियार के मतलब लड़की यह भी अच्छा है कि लड़किया और ओरतें काम करने जाये बहार और स्वाधीन हो और पूरी तरह से निर्भर ना हो अपने पैरों पर खड़ी हो सके यह सब जरूरी है अच्छा है लेकिन साथ-साथ अगर हम यहां की खास पित्रसत्ता को रियली चुनाती देना चाहें तो हमें एक लंबी स्ट्रगल करनी पड़ेगी तो मैं हमेशा अपने स्टूदेंट्स और यंगर लोगों को कहती है कि अलग अलग हम इसको नहीं कर सकते हैं यह नहीं कह सकते कि बहा क्लास का स्ट्रगल हम अलग करेंगे, कास्ट का क्या की का स्ट्रगल हम अलग करेंगे, मिले में हैं तो हमें एक साथ ही तीनों पर दावा बोलना पड़ेगा, तीनों पर, तब हम एक तरह से समाज ला सकते हैं जिसमें हम सचमुच स्वाभी मान के साथ और स्वायत तरीके से जी सकें, मर्द भी और और अरत भी क्यूंकि हम हम तुन ही चाहते कि कोई दबे उसमें, तो हमारे साथ में तो यह चुनोती है ना कि इस धांचे को खम कैसे उखार करके फेकें, ठीक है, तो यह मेरा, मैं यहां रोकती हूँ और फिर उसके बाद प्रश्न में जो भी बातें आती हैं उसको ले लेंगे विल्कल मैं, आपने जो बताया कि पित्तर सत्ता को देखने के लिए हमको कलास और कास्प को साथ में देखना पड़ेगा, इसलिए हम जो एक बैलेंस ससाइक लिए उसको सार सकते हैं, कुछ सवाल है मैं हमारे ओडियंस के, वो आपके साथ मैं साजा करना चाहूँगा, पेला सवाल आपको अजेजी पूछ रहे हैं, आपकी स्क्रीन पे दिखाई दे रहा हैं, मैं पढ़के बताओ मैं, मैं, once a scholar on this forum said that among khasis and megalia, nahirs or kerala, women are more empowered as compared to the other societies due to their matrilineal setup, how far do you agree with this, हाँ, ठीक है, निवेदे ता मैंन की दे हवाले देना हुल कॉछिन कर रहे ने जी, अच्छा, निवेदे तान, औना दी गाल सुनकर की कॉछिन कर रहें, के, हाँ, यह पहले लेक्चर दे वेच धार्डिनाल जुड़े सीगे, अच्छा, चंड़ा, वाजब सवाल है, बहुत अच्छा है, पर यह मान के चले हमकी matrilineal में यह नहीं है कि इतने सत्ता गायब हो जाती है, matrilineal to lineage system है, उसमें साधन कैसे जाएंगे, किस के through जाएंगे, तो औरतों के through जाएगा, लेकिन उसको control करने वाला और administer करने वाला हमेशा एक मर्द होता था, तो नायर में भी, मामा जो है, वो control करता था, अच्छी बात मैं हमेशा यह कहती है, और खासियों में भी इस तरह की प्रक्रिया है, मतलब बाहरी शेत्र में पित्र सत्ता है, प्रॉपट्री सिस्टम में एक तरह से खुलापन है, पर उसमें भी कास्ट नहीं चला जाता, तो नायर में बहुत कॉंप्लेक्स था, क्योंकि उसमें नम्बूद्री जो थे, जो जाती जो प्रीस्ट बनते थे, जो मतलब सबसे उची जाती जो थी, और जहां पे पैट्रिल ही चलती थी, उस जाती के अंदर पैट्रिल ही चलती थी, सिरफ एक भाई को मन्जूरी थी कि वो शादी करेगा नम्बूद्रियों के बीच में, बाकि जितने भी चोटे भाई थे उनके, वो संबंद रखेंगे नायर लड़कियों के साथ, नायर औरतों के साथ, यह अच्छी बात थी कि नायर औरतों में उसको उसके अंदर, उसके तहत एक थोड़े सी, क्या कहते हैं, छूट थी कि वो मनजूरी रखें उस रिष्टे के लिए या मना करते हैं, तो वो एक अरदी बेचता था और उसके मताबिक जो और जो औरत थी, वो मानती थी या नहीं मानती थी और सीरियल मनोगमी चलता था, वह पर मतलब एक के साथ रिष्टा रखा हो सकत है कि खतम हो गया फिर दूसरे के साथ रखा, बट वो स्ट्रक्चर इंटर्नली मतलब प्रॉपर्टी सिस्टम को पास करता है फ्रम मदर तू पूरे, फ्रम मदर तू डॉटर, बट उसमें भागेदारी भाईयों के होती है, भाई एड्मिनिस्ट्रेटर होता था, अच्छा अच्छा, मैं हमेशा कहती हूं कि खासियों में भी सबसे छोटी बहन को प्रॉपर्टी जाता था, वो अपने पैरंस को देखती थी अव बाकी क्यों शादी हो जाती थी, ना इसमें पर जाती, नायर के साथ जाती का मसला था क्योंकि वो नीची जाती उसाथ संबंदी रख सकते थे, सिर्फ अपनी जाती और अपने से उची जाती, तो स्ट्रक्चर जो है उसको उन्होंने कास्ट के साथ रहता था, मतलब उसमें खुलापन भी है लेकिन उसमें बंद भी है वो, और सबसे एहम बात यह है कि खतम भी हो गया है, पर मैं हमेशा कहती हूं कि देखो, अगर एकाधित हो, तो वो सही नहीं है, वो होना चाहिए, खुलाप डेमोक्राटिक, सबको होना चाहिए, और सबसे अच्छी बात यह थी मैट्रिलीनी में, कि एक लड़की को आप बेघर नहीं कर सकते हैं, उसने कास्ट को वालेट किया, कास्ट को उसने वालेट किया, तो पास घर नहीं है रहने को, तो जिस तरह की insult and humiliation और क्या कहते हैं, होता है औरतों का जब उनके पास अपना घर ना हो, और उसको वो उखार के हस्बन उसको भेज़ देगा, फिर वो अपने ब्रदर्स के उपर dependent हो जाएगी, लेकिन पॉइंट इस कि वो इस तरह से नहीं है, जाने की राइट रैट रेजिटेंस उसका है, मैक्रिली में, लाइट इस बेटर देन प्रेट इननी, बट इस नोड आईडियल, इस नोड इस नोड इडियल सिस्टम. पिल्कुल मैं अगला सवाल जी प्रफेसर सदेव सोल जी साधिनाल जुड़े हुए नहीं ओ तानु सवाल कर रहे हैं नहीं देखिए हम बहुत अच्छा यह हमेशा आता है हम तो तयार रहते थे जो फिमेंस मूव्मेंट जब खास करके दहेज का मसला आता था था तो हम किसी भी मीटिंगमें जाते थे तो सबसे पहला हमारे समान सवाल आता है यह इतना वैसा नहीं है पर सबसे पहला यह सवाल आता है कि औरतों ही औरते ही औरतों की दुश्मन है तो दिक्ता ऐसे है ाफकोस पड्य पित्रसत्या के बाहर नहीं है और फित्रसत्या के अंदर जीती है वह इंटरिलाइज करती है इंटर्लाइज करती है वह नेूमी оगर HAane-भी कि प्रृत करती हैं और हमानी देश में तो जो जो सबसे बिचारी सबसे चोटी जो बहु आती है, सारा दबाव तो उसको पर पड़ता है, तो सारा परिवार उसको दबाता है, और जब उसको मौका मिलता है, जब फाइनली अपनी stage में पहुंचती है, तो फिर वो सब को दबाती है, उसको वो अपने आप में, सब्सक्राइब करते हैं, उसको अपनी बेटियों को कभी मार देती हैं, तो ऐसा नहीं है कि एक औरत अपने आप में फेमिनिस्त नहीं हो जाती है, हम फेमिनिस्त इसलिए करेंगे क्योंकि फेमिनिस्त बिलीव इन तो एक पुलिटिकल परसन है, मैं पैदा हुई औरत अपने आप में नहीं बनूंगी, क्या कहते हैं, मैं एक राडिकल और समझदार औरत नहीं बनूंगी, और पित्रसत्ता के साथ ही मैं उसके साथ समझाता करूंगी, मैं कहना बूल गई थी, पर दो चीज़ां जरूरी है, पित्रसत्ता को कायम रखने में दो चीज़ां जरूरी हैं, समझना, एक तो consent, आप उसको वाजबियत देते हो, आप पित्रसत्ता को वाजबियत देते हो, consent तो आप समझते हैं, consent कर लिया इसको, complicity भी कहेंगे, इसके साथ हमने रिष्टा भी बना लिया, सांटकांट भी कर लिया, और फिर एक चीज़ है, जो coercion है, जिसमें force इस्तमाल करता है, तो consent and complicity से ही चलता है, patriarchy, जब उठखड़ी होती हैं ओरतें, फिर डंडा निकलता है उनके उपर, तो फिर coercion इस्तमाल होता है, लेकिन बहुत और बहुत ओरतें, शामिल हो जाती हैं उसमें, आप देखेंगे, जब पतिवराता का को कहते हैं, तो ओरतें तो चाहते थी ना, कि मैं भी लोग मुझ करती है, एक कहती है दूसरे को कि मेरी बहु बढ़ी अच्छी है, बिलकुल गाय जैसे है, जहां पांधा महीं पर खड़ी हो जाती है, अब यह हमारा समझ है, of woman, कि आप उसको बांग दो कहीं पर भी, और वस, that's it, यह ideology सब internalize करते हैं, और अगर आप rule कुछ follow करें, तो फि कि अच्छी बहु है, कितनी अच्छी बहु है, यह भी उनको उसके साथ जाता है, तो वाजबियत तो उसमें जाएगा, जहां वो औरत जाता है कि अपनी परिवार के साथ पूरी तरह से जुड़ करके उसमें शामिल हो, चाहे उसमें undemocratic चीज़ें हो या ना हो, यह फिर आ हमारे उपर कोई agency, हमारी agency को कोई recognize ही ना करें, हम तो, हम autonomous beings होना चाहते हैं, फिर हम रिष्टे बनाएंगे सबके साथ, उसके basis पर, बिलकुल मैम, अगला सवाल जी, प्रफेसर सुगदेव सवाल जी, इस आनू कर रहे ने, हो तानू पुछ रहे ने, हम, दीखें, यह मैं थहना जाओंगी, education कुछ ने produce करता, education तो, caste को भी नहीं उड़ा सका, उड़ा सका क्या, education, education तो बिलकुल mechanical हल है हमारे, education किस चीज़ का, मतलब, लिखना पढ़ना आजाए, आपको ABCD आजाए, आपको का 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 आजाए, और आप लिख ले और गनित कर ले, वोई education मना जाता है, education जो दिमाग को खोलने वाली बात है, और उसको questioning mind बनाने वारी बात है, वो तो हमारे देश में कभी आया ही नहीं, ना अंग्रेज होना डाला उसको, और ना हम आजकल डालते हैं, आप school के textbook, why is it the state was always keen on controlling textbooks, और आज आते हैं, वो नहीं चाहते हैं, और आज भी हम देखते हैं कि कई लड़कियां मतलब वो समझाता करती हैं actually, समझाता करते हैं class के साथ पी पुच्छा, और अपने family के resources के साथ पी करती है, तो एक बड़ा अच्छा essay है जो आपने पूछा, तो इसलिप आप, आईश जिना जलाल, जो famous है, जो उन्होंने जिनाव के ओपर किताब लिखी, complex, साधारन प्रशन नहीं है, किसको जादा फैदा होता है of not giving wages for housework, फाइदा तो जो capitalists और जो class आपको employ कर रही है, और जहां आप जो मर्द को wages दे रहे हैं, वो उस तरही की wages देते हैं, जो जिससे की उनका गुजारा नहीं चल सकता, without their wives working for free, इसमें problem क्या है, problem is ideology is wrong, the ideology is very wrong because, फाइदा तो एक capitalist को हो गया, अब ideology में ऐसा लगता है कि काम सिर्फ मर्द करते, औरते काम करती ही नहीं, और आपने ads देखे होंगे, कई बारी, मेरको तो याद है, कि वो बंदा बाहर से आ रहा है, और उसकी बीवी खड़ी है दर्वाजे पर आते ही उसको कु क्या था, उजे मत कहो, मैं बहुत थका हूँ, बहुत काम करके आया हूँ, वो मान के चल रहा है कि उसने काम किया है बाहर, वो और उसने कुछ काम नहीं किया, वो सारे दिन TV देख रही थी, यह ideology है, अब that is what is wrong with it, अब at the end of the day, इसका जो formula ideology है, वो है कि मैं खिलाता हूँ, तु खाती है, और तु कुछ करती नहीं है, उससे उसकी हैसियत भी कम होती है, वेज़ पर हाउसवर्क, मतलब चाहे उसको दिया जाए या नहीं दिया जाए, it's a question of, it's important, कि आप मान रहे हो कि does she labor or she doesn't labor, who is gaining from that labor, and उसका क्या responsibility बनता है, यह, it's a, it's a question, और जब परिवार तूटता है, अगर शाइद डावस हो जाए, तो do you get half the assets, पूरे half, मतलब आपने contribute किया, घर खरीदने में, घर बनाने में, जाए किसी के नाम में हो, लेकिन, it has been built on the labor of the two people, उस औरत का labor के बिना तो नहीं होगा, ना, वो, तो it is, how you deal with this question is, it is not mechanically, कि आप उनको तंखा दे दो, आपकी समझ क्या है इसके बारे में, कि work उसको मानते हो के नहीं मानते हो, care work, जो बुज़र्गों को देखती है, जो पशुपालन को करती है, हमारे census में अब तक हमने वो डाल दिया है, पशु वगेरा डाल दिया है, but we haven't put down cooking, cleaning, whatever, तो हम सिंग, देश नहीं मानता कि तुम contribute कर रहे हो labor को, तो husband क्या मानेगा, आप बताओ. बिल्कुल मैं, एक लास स्वाल मैं मैं, कैपिटलिजम दे हवाले दे नाल अज दे दौर दे वेचे, जड़ी तुसे गल भी किती, के इस दौर दे वेचे पित्तर सत्ता दे नमे रूप जड़ी ओ सामने आ रहे हैं, जी दे वेचे खास्त दौरते आउरतनू, जड़ी दोरी मार चलनी पैर ही है, तुसी की देख देओं के जड़ी पित्तर सत्ता दे ट्रडीशनल एक रूप सी, संस्थामा दे रूप दे वेचे पमे परवार्दी संस्ता सी, व्यादी संस्ता सी, या जोके समय दे वेचे जड़ी वर्किंग वो मैंना, उनू तनू लगदा के दो पद्रा ते उनू ए शो तो अब दिख गया, पहले दिख था नहीं था, है न, अब दिख किया कि वो मिया बीबी दोनों नौकरी करके आते हैं, फिर वो घर आती है, मर्द जो है वो बैट पेपर लेकर के बैढ़ जाता है, टीवी के सामने बैढ जाता है, और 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 बागतर के अंदर के अंदर किताब लिखी है वह उसका शरुवात फेमिनिजम का इसाथी हुआ कि इसका माबाप दोनों काम करते थे. माँ साइंटिस्ट थी, बाप वतनी क्या था, वापस आखर के माँ केचन में जाते थी वह पपाजी बैठ करके टीवी देखते थे. तो दिख गया, पर तो पॉइंट इस कि वो था, वो अल्वेस था, कि हमारी देश में तो बहुत माहिर हैं ना, solution निकालने में, तो हम किसी माबाप को बिला लेंगे, या बुढ़े को बिला लेंगे, या किसी को लगा लेंगे वहां पर, और हो सकता है कि को काम किसी और कर देता है, या आप जारकंडी maids को बिला लेते हैं, वो तुमारा खानावा हैं, उसके कई तरहके हैं उसको निप्टाने के लिए, ये दिख जाता है, ये दिख जाता है, but I think that the ideology of women have to look after the kitchen, और rearing of children, मुझे बहुत गुसा आता था जब बच्चे आकर के खाना, जब उनको भूख लगती थी, आकर के कहेंगे, अमा, खाना खिलाओ, मैं ये सोचती थी क्यों तुम अपने पाप से दाके नहीं बहुत सकते हो कि पाप मुझे भूख लगी है, because it was taken for granted के kitchen मैं सम्भाल हूंगी, हालांकि it is not an associate पर फिर भी, the point is, वो ideology है, that ideology is there के मा जो है, वो nurturant role करेगी, मा को गुसा भी आना चाहिए, you know, मा गुसा आकर के थपड लगा दे, तो सबसे ज़्यादा दिक्कत आती है, you know, बाप का जो, बाप का जो रोब है, उसको मानने को तेग्यार है, मा is someone who is regarded, उसका धाचा भी ऐसे बने आये कि वो अगर अपना time अपने लिए रखना चाहती है, वो उसके लिए वाजब नहीं है, it is not regarded as correct, I know lots of people जो दर्वादा बन करके खाना खाये, lunchtime के बार ना दो घंटे के लिए अपना दर्वादा बन कर लेती थी थी, और कैते, अब मिर को कोई नहीं बोलेगा, ये जो घंटे मेरे हैं, और मैं इसमें पड़ूंगी, और वो नोवल पड़ती थी या कुछ भी करती थी, you know, so it is this thing of women don't have time to themselves, ये अलाओ नहीं है, that they should be off duty, ये बात बहुत कम लोगों में acceptance है, so अभी लंबा struggle है, but ये अपने आपमे is not the basis of patriarchy, patriarchy is so much other power, you know, मतलब जबर्दस्त उनका control हमारी जिंदगी पे है, बिलकुल, बिलकुल नहीं, एक एक अडियालोजी दे पको साथे दे बड़ा control है, एक लास्वाल जी, सनू कर रहे हैं सगदेव सोल जी, उस हवाले दिनार, कह रहने के, would the state help the divorce woman in the case of dispute of payment as ways if a law is passed? या, I suppose they would, they could very well. इसे, आजकर, इंदरे जैसे लोग है न, lawyers, feminist lawyers, उन्होंने ये create किया है, कि matrimonial corpus एक मानी जानी चाहिए, और वो matrimonial corpus की splitting होनी चाहिए, जब आप शादी तुटती है, so the divorced woman should get this 50% of every asset that has been acquired post-marriage. तो, that is one way that they have been trying to go at it. तेके, मैं समझते हूँ कि अभी लंबा struggle है इसके लिए. Do I see myself as working for wages? मेरी मा, मैं आप, I'll give you my example of my mother, मेरी मा ने सारी जिंदगी, साथ बच्चे पाले, घर का काम किया, सब कुछ किया, उनका कोई अपना पैसा नहीं था. जब family pension आया, जब family pension आया, तो पहली बार यह मान्यता हुई कि ओरत को भी support करना चाहिए उसी pension के थू. और जब वो खुदर जाएंगे तो family pension में मेरी मा को फिर, first time she got money of her own, उनके नाम से. It was revolutionary for all. उनको बहुत ही जबर्दस, बहुत अच्छा लगा कि छोटा, बहुत जाला नहीं था. But वो पैसा उनके हात में आना जो वो खुद खर्च कर सकती है, उताय करेंगी कि किस तर इसे खर्च करेंगी, वो उनकी sense of self-respect and sense of autonomy पह बहुत एहम था. तो we have to find a way in which women can access that. कि उनको अब किस तरह से करेंगी आप? मैं तो resources ही कहते हूँ जब आप property, agricultural land अगर आप लड़कियों को नहीं दे रहे हैं, तो वो नुरभर हो जाती है अपने husband के property, खेतों पर. अब खेत को तुम और जादा subdivide करना चाहते हो, लेकिन the point is कि एक औरत का यही मसला है, कि अगर मैं कल को मैं ठाकर के बाहर फेंकी जाओं, या मैं खुद छोडना चाहूं, तो मैं कहां जाओंगी, मैं कैसे करूंगी, और सबके पास वो सादन नहीं है कि वो जाकर के नौकरियां चुने, you know. So, मिले उनको. So, at the end of the day state को, अगर state pension देता है सबको, तो यह मसला खतम हो जाएगा. So, state की responsibility बनती है to support its own citizens, all its citizens, not just its men, but its women also. चाहे तुम मजदूरी करो, चाहे तुम घर में मजदूरी करो, चाहे बच्चों को पालो, चाहे कुछ करो, मतलब, everyone should be entitled to some income, which is allotted to that person. So, state का pension, to my mind, काफी जरूरी है, to unemployment pension ही हो, you know, protection pension, कुछ भी हो, but some way के औरत को लगे कि मेरे पास, मैं अपना खाया खा सकती हूँ. यह काफी जरूरी होता है, स्वाभिमान के लिए. बिलकुल मैम, आपने लगबग धेड़ गंटा हो गया, पैटी आर किया और इंडिया सवाइट। मैं एक लास्ट किस्सा सनाती है, मेरे पिता जी ने, मैंने जब शुरू किया था, मैंने स्कूल में नौकरी करती थी, तो मैंने स्कूल में नौकरी किया, और जब मेरी शादी हो गए, मैंने उसको रिजाइन कर दिया और मैं चली गई अपने शोर के साथ एक गाउं में रहने के लिए क्योंकि वो sociologist थे वो वहां पर अपना field work करने गए थे मेरी पिता जी ने जब सुना कि मैंने नौकरी को रिजाइन कर दिया तो उन्होंने मुझसे कहा तुमने पर्मनेंट नौकरी को रिजाइन कर दिया और तुम वेकेशन मानेज कर सकती थी वो आता तुम जाते तुम अपना रिष्टा ऐसे कायम एक औरत को एक आदमी के सामने अपना हाथ नहीं खेलाना यह उनका समझ था और स्वाभी मानी और स्वायत औरत की थिंग मैं समझते हूं यह बहुत जरूरी है कि यू शुड नाट बी डिपेंड़न अनिबोड़ी फॉर यूर ओन नील्ज बिल्कुल मैं आप उसकी लाइव एक्जम्पल हूं ताड़ा बहुत बहुत शुक्रिया आपने बड़ा पैट्रियार्की के बारे में जो नुक्ते हैं जो खास्तोर के इंडियन सुसाइटी के किंसर्न में उसके बड़े गंबीर नुक्ते हमारे सा सांजे किये लगब फाक तेड़ कंटा आपने पैट्रियार्के इंडियन सुसाइटी के बड़ prisons यूरी में बात कि Piriyarlky खास्तोर पे कास्ट ले जो क्लास के बारे में उसके फो om professionals के बारे में आपने बात बहुत बहुत शुक्रिया और खास्तॉपर रिख में आपने जो प के बारे में आपने बड़ी गंबीर चर्चा हमारे साथ सांजा की आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारी मैनेजमेंट की तरफ से प्रिंसिपर डिक्टर गुर्जेंदर सिंग प्राड की जी की तरफ से हमारे स्मूज स्टाप की तरफ से और हमारे वद्यारतियों की तरफ से और मेरी तर्फ से खास तरफ आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने हमारे लिए समय निकाला और हमारे साथ इतनी अच्छी जो इस विशे पे बातें सी वो हमारे साथ सांजा की और हमारे स्रोताओं के जो क्वेशन थे उनके मन में जो स्वाल थे उन्होंने भी आपके सा एक और लेक्चर हमारी साथ साज़ा करें तांके इस विशे पे और हम और डिटेल से जो बात वो साज़ी कर सकें आपका एक बार फिर से हमारे स्मूव कॉलेज मेनेजमेंट की प्रिंसिपल और स्मूव स्टाप की तर्फ से आपका बहुत बहुत धन्यवाद हम आशा करेंगे कि हम किसी ना किसी रोज इस मंच पे एक और जो लेक्चरा वो साज़ा करेंगे और हमारे सभी श्रोताओं का भी बहुत बहुत धन्यवाद को वो हमारे साथ लगा पर देड़ गंटा जुड़े रहें और स्वालों के जरिये उन्हों भी इस डायलॉग में अपना जो कंट् अच्छा लगा सश्री काल फिर मिलांगे की अधीना कदीश मिलांगे अच्छा हांदी हांदी वेलकम हैं ते दोस्तों आपा इस तरह अगले अन्तवार किसे महत्तपूर्ण टॉपिक नू लेके किसे महर बद्वान लेके ता अडिसान मक्तुफ हुमांगी ता तक ली सारे आनु सासी काल अदाब नमस्ते